मेरे प्यारे बच्चों, हमारे पास यहाँ पर JEE 2023 में आया हुआ क्वेश्चन Capillary Rise से रिलेटेड है। ओके, हम यहाँ पर maximum question, maximum concept JEE के न्यूमेरिकल की हेल्प से सॉल्व करवाने की कोशिश करते हैं और हमारे पास 23 में आया हुआ क्वेश्चन Capillary Rise पे बेस्ड है। क्वेश्चन गिवन है, the height of liquid column rise in capillary tube of certain radius when dipped in liquid A vertically is 5 centimeter. If the tube is dipped in similar manner in another liquid B of surface tension and density double of the value of A, the height of liquid rise. तो यहाँ पर ये क्वेश्चन आप खुद ही देखिए कितना इजी क्वेश्चन उन्होंने यहाँ पर दिया है। क्वेश्चन में क्या है कि अगर हमने दूसरा लिक्विड यूज किया जिसका सरफेस टेंशन एस डैश जो है वो डबल है पहले के कंपैरिजन में और डेंसिटी रो डैश जो है वो भी डबल है पहले के कंपैरिजन में, तो पहले का जो एच होगा वो होगा two S cos theta divided by rho G R. Okay, <clears throat> उन्होंने कहा है सरफेस टेंशन और डेंसिटी डबल है, तो यहाँ पर सरफेस टेंशन में टू का मल्टीप्लाई किया और डेंसिटी में भी टू का मल्टीप्लाई किया, तो एच डैश जो होगा वो टू इंटू टू एस हो जाएगा into cos theta as it is, और रेडियस सॉरी डेंसिटी भी टू रो हो जाएगा into G into R as it is. तो यहाँ का टू यहाँ के टू से कैंसिल हो जाएगा और एच डैश जो है वो एच के बराबर आ जाएगा। हमारे पास वापस से आंसर आएगा मीटर में कितना होगा, अगर 5 सेंटीमीटर है तो 5 डिवाइडेड बाय 100 मीटर, मतलब आंसर आएगा 0.05। देखो उन्होंने थोड़ा सा कंफ्यूज करने की कोशिश की है, पर यहाँ पर क्वेश्चन अगर आपको लॉजिक पता है तो क्वेश्चन बड़ा इजी है। अगर आप यहाँ पर लॉजिक देखेंगे, लॉजिक क्या है, लॉजिक ये है कि both are inversely proportional, both are direct, uh, radius, uh, sorry surface tension numerator में आता है और रेडियस डिनोमिनेटर में आता है, तो वहाँ पर दोनों का टू टू कैंसिल हो जाएगा, कोई चेंज नहीं आएगा। और उन्होंने 5 सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट कर दिया है, तो बड़ा इजी क्वेश्चन है जो हमने सॉल्व किया। ठीक है, thank you very much.